माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के विरोध में एनसीटी ने माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में होने वाली प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में बीएड अभ्यर्थियों के एलिजिबिलिटी को लेकर के पूरा विवाद मचा हुआ है, न सिर्फ उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब बल्कि पूरे देश भर में। इसी मामले को निपटाने के लिए एनसीटी खुद माननीय सुप्रीम कोर्ट गई थी और अब इस केस की जो अगली सुनवाई होने वाली है वो 4 मई 2022 को होना प्रस्तावित है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एनसीटी के द्वारा जो याचिका दायर की गई थी उस पर कंप्यूटर जनरेटेड डेट 4 मई 2022 दिखाया जा रहा है। पिछली सुनवाई के दौरान माननीय सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान सरकार को ये निर्देशित किया था कि वह रीट 2021 के आधार पर जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया प्राथमिक स्तर की चल रही है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं और बीएड के अभ्यर्थियों के इस मांग को खारिज कर दिया था माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कि रीट 2021 के रिजल्ट की घोषणा की जाए और उनको भी शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाए, जिस पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले को सही ठहराया था और उस समय तक के लिए बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल होने या फिर इनके रीट के रिजल्ट की घोषणा करने से साफ इनकार कर दिया था। हालांकि जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है राजस्थान सरकार के द्वारा, उसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक टिप्पणी जरूर की थी कि अगर इस याचिका पर बीएड के संदर्भ में फैसला आता है, यानी कि एनसीटी जीत जाता है, तो उस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में बीएड अभ्यर्थियों को भी शामिल कराना होगा, यानी कि वो माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अंतर्गत विचाराधीन रहेगी। कहने का मतलब कि अगर भविष्य में जाकर के इस केस में बीएड के फेवर में फैसला आता है तो फिर राज्य सरकार यानी राजस्थान सरकार को बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट की भी घोषणा करनी होगी और उनको नियुक्ति पत्र भी देना होगा। अब 4 मई 2022 का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, न सिर्फ बीएड अभ्यर्थियों के लिए बल्कि डीएलएड अभ्यर्थियों के लिए भी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ।